मैंने यहाँ पर एयरफोर्स की ऑफिशियल साइट को ओपन कर रखा है, जिसका बहुत बेसब्री के साथ इंतज़ार था, वो खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, सभी डिस्ट्रिक्ट के एयरफोर्स के लिए जो candidates ने अप्लाई किया था उनको शॉर्ट लिस्टेड किया जा चुका है। यहाँ से हम डाउनलोड करके देखते हैं किन किन candidates को है शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। तो वीडियो अंत तक देखें और अगर जो नए स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप अपने सामने यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ मैं आपके लिए लेके आई हूँ। जी हाँ, candidates को शॉर्ट लिस्टेड किया जा चुका है। थोड़े ही दिनों पहले आपने एयरफोर्स के लिए एक्स ग्रुप टेक्निकल ट्रेड के लिए अप्लाई किया था। जी हाँ, टेक्निकल ट्रेड्स के लिए अब आपने अप्लाई किया था, उन candidates को शॉर्ट लिस्टेड किया जा चुका है। तो बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। आप यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर अपना नाम चेक कर सकते हैं और कमेंट करके मुझे बताएं कि किन किन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे नाम जारी किए जा चुके हैं, किन का एडमिट कार्ड आएगा, कौन कौन से हमारे जो परिवार के सदस्य हैं, हमारे जो दर्शक हैं, उनका एडमिट कार्ड आ जाएगा। आप ये गुड न्यूज़ मेरे साथ शेयर करें मुझे कमेंट करके। उससे पहले देखिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट जानकारी मैं यहाँ पे आपको दे देती हूँ कि रैली वेन्यू जो रहेगा यहाँ पे वो क्या रहेगा। देखिए, वन एयरमैन सिलेक्शन सेंटर यहाँ पे आपका अम्बाला कैंटोनमेंट हरियाणा रहेगा और रिपोर्टिंग टाइम ये आपका रहेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। और साथ में कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, वो इंस्ट्रक्शन भी आपको यहाँ पे देखने हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ बता देती हूँ कि देखिए किस तरह से जो shortlisted candidate को किया गया है उसकी सूची यहाँ पे जारी की गई है। रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिए गए हैं जो डाल के आप यहाँ चेक कर सकते हैं। नाम दिए गए हैं सभी कैंडिडेट के। देखिए यहाँ पे फादर्स नेम उनका दिया गया है, date of birth, domicile district उनकी दी है यहाँ पे, और जो ग्रुप और जिन ट्रेड से जिन्होंने फॉर्म भरा है वो दिया है यहाँ पे, और रिपोर्टिंग डेट दी है कि किस डेट को आपको रिपोर्टिंग करनी है। अब यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखते हैं हम, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो दी है, आपको अपने साथ में क्या लेके जाना है। तो प्रोविजनल एडमिट कार्ड आपको अपने साथ में कैरी करना है रैली साइट पे, डोमिशियल सर्टिफिकेट ले जाना है, मार्कशीट ले जानी है, या फिर उसके इक्विवेलेंट जो आपके पास क्वालिफिकेशन डिग्री है या डिप्लोमा है वो आपको लेके जाना है, पास होने का जो आपका सर्टिफिकेट है और मार्कशीट है दोनों। उसके अलावा आपको अपनी टेंथ की यानी मैट्रिक की पास होने वाला सर्टिफिकेट और मार्कशीट लेके जानी है। उसके अलावा वैलिड फ़ोटो आईडी आपको लेके जानी है और यहाँ पे ये certificate NCC SO AFP certificate लेके जाना है, या जो सर्विस सर्टिफिकेट है आपका, अगर आप किसी जॉब में हैं तो वो आप लेके जाएंगे। और seven recent coloured passport size photographs आपको लेके जाने हैं। ये सभी चीज़ें आपको अपने साथ कैरी करनी है और यहाँ पे जो कुछ नोट दिया है वो भी आप देख सकते हैं और इन चीज़ों का आप फॉलो करें। और बाकी जो क्वेरीज़ हैं और आपके क्वेश्चन हैं कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझे पूछ भी सकते हैं। बाकी अदर स्टेट के शॉर्ट लिस्ट भी जारी हो चुकी है तो वो भी आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करके चैनल को देख सकते हैं। बने रहें नई अपडेट्स के साथ taruna defence academy के साथ। धन्यवाद।